नमस्कार आप सभी का मेरे इस चैनल रोचा कथाय में पुना स्वागत है आज मैं आपको नरक से मुक्ति के लिए सास्त्रों में बताये गए उपाये बताने वाला हूँ तो दे नहीं करते शुरू करते हैं आज की वीडियो जीवन में केवल एक ही सत्य है और वह है मृत्यू सास्त्रों के अनुसार मृत्यू के बाद इनसान अपने कर्मों के हिसाब से स्वर्ग या नरक में स्थान प्राप्त करता है अगर इनसान ने अपने जीवनकाल में अच्छे कर्म किये होंगे तब उसको स्वर्ग में स्थान होता है और अगर बुरे कर्म किये होंगे तब नरक में यमदूतों से दंडित किया जाता है सास्त्रों में नरक से मुक्ति के लिए कुछ उपाय बताए गया है इन्हें मनुश्य अपने ध्यान में रखे और इनका अनुकरण करे तो यह जीवन भी सांती से बीतेगा और सरीर त्यागने के बाद उत्तम लोक में स्थान प्राप्त होगा ऐसा ही सास्त्रों में बताया गया है सास्त्रों में बताया गया है कि इन्सान को रामचरित मानस का नीमित पाठ करना चाहिए बताया जाता है कि इसका पाठ मृत्यू के समय होने वाले कष्टों को भी कम कर देता है भगवान विश्णु के रामा उतार की कहानी से अक्षय पुन्य की प्राप्ती होती है रामचरित मानस की चौपाईयां केवल सब्द नहीं है ये इंसान के मरने के बाद भव सागर से पार कराने वाली नईयां का भी काम करती है इससे जीव को स्वर्ग में उच्चिस्थान प्राप्त होता है दिवाली के एक दिन पहले आने वाली नरक चतुरदसी और माध कृष्ण चतुरदसी जिसे नरक निवानन चतुरदसी के नाम से भी जाना जाता है इसकी बड़ी महिमा है इस दिन व्रत पूजन से बनुशन जाने में किये हुए पापों से मुक्ति पा जाता है इससे यम मार्ग में जीव को नहीं जाना होता है सिव कृपा से ऐसे व्यक्ति पीतर लोग से उपर के लोग स्वर्ग में जाकर अपने पुन्य कर्मों के अनुसार सुक प्राप्त करता है हिंदु धर्म में एकादसी का व्रत बहुत पुन्यदाई माना गया है सास्त्रों में बताया गया है कि अगर कोई व्यक्ति एकादसी के दिन वरत रखता है तो वह जीवन मरण के बंधन से मुक्त हो जाता है नरक से मुक्ति के लिए एकादसी का वरत बड़ा ही उत्तम साधन माना गया है एकादसी भगवान विश्णू की सबसे प्रियती थी है इस सुरत को करने से घर में सुक्षांती का वास होता है और व्यक्ती को नरक से मुक्ति मिलती है पुराणों के अनुसार 24 एकादसियों में आसान मास की सुखल पक्ष की एकादसी जिसे देव सैनी एकादसी कहते हैं और कार्तिक सुकल पक्ष की एकादसी जिसे देव उठनी एकादसी कहते हैं तथा मार्ग सिर्समास की मोक्षदा एकादसी का विशिष्ट स्थान है विष्णु सहस्त्र नाम का नेमित पाट करने से व्यक्ति का भाग्य हमेशा सांथ देता है और वह स्वर्ग में उच्छिस्थान प्राप्त करता है इसका पाट करने से व्यक्ति के अंदर सकरात्मा कुर्जा का वास होता है और व्यक्ति पाप कर्मों से मुक्ति पाता है विश्णु सहस्त्र नाम का पाठ जीवन की सभी बाधाओं को दूर करता है और नरक से मुक्ति दिलाता है सास्त्रों में बताया गया है कि हर रोज गंगा जल पीना चाहिए और तुलसी के पत्ते का सेवन करना चाहिए ये दोनों ही भगवान विश्णु को अत्यंत प्रिय हैं इसके सेवन से मनुष्य का मन पाप कर्मों से हटता है और जीवन में सकरात्मक भाव का संचार होता है इन दोनों को ही मुक्ती दाइनी कहा गया है इसलिए अंत समय में भी व्यक्ति के मुह में गंगा जल और तुलसी के पत्ते डाल दिये जाते हैं यह भी ध्यान रखे कि अपना आचरण, व्यवहार, सुद्ध और सात्विक रखना ज़री है छल कपट से दूर रहना चाहिए और अहिंसा परमधर्म है या मानकर अपना जीवन व्यतीत करना चाहिए हमेशा सत्य का साथ देना चाहिए और इमानदारी से रहना चाहिए तभ यही आपको उपासना और रत कर्मों का सुख फल प्राप्त होगा तो दोस्तों यह थी आज की वीडियो आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी पसंद आई होगी तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसे जाज़्यादा श